इस वीडियो में हम डिफाइन करेंगे फीवर को कि अगर आप पेशन्ट की हिस्ट्री ले रहे हैं तो अगर फीवर एक कार्डिनल साइन या सिम्टम है या एक शीफ कम्प्लेन है पेशन्ट की तो फीवर के लिहास से आप कौन से क्वेशन्स पूछ सकते हैं अगर फीवर का मतलब होता है कि आपका बोड़ी टेंपरेचर नॉर्मल सट पॉइंट से बढ़ रहा हो अगर फीवर वन ओवन फेरनाइट से लेस देन है तो यह है लो ग्रेट फीवर अगर वो वन ओवन से वन ओवन सिक्स पेरनाइट तक है और ग्रेटर देन दे वन ओवन ओवन वो हाई ग्रेट होता है और अगर फीवर मोर देन वन ओवन सिक्स पेरनाइट है तो डिस इस दी हाइपर पायरेक्सिया फीवर के लिहाज ने जो हमारे केस्टेंज होते हैं कि फीवर कब हुआ फीवर का आंसेट क्या है ठीके फीवर आहिस्ता से हुआ या फिर जल्दी से हो गया ग्रेजुलन आंसेट है या फिर सडिनन आंसेट है फीवर के साथ हम associated symptoms भी पोचते हैं अच्छा फीवर का हम character इस तरह के से पोचते हैं कि फीवर के types होते हैं एक होता है continuous, intermittent, remittent और दूसरे अगर हम कहें कि high grade, low grade onset में gradual कहें या sudden कहें तो अगर continuous है तो वो passion आपको बताएगा कि मुझे पूरा दिन fever रहता है, intermittent है, एक week होता है, दूसरे week नहीं होता है, remittent है, तो वो degree से fluctuate करता है तो यह इसका हो गया character, उसके बाद हम कहते हैं कि fever के साथ आपको associated symptoms कौन से ही associate patient कहेंगा कि मुझे fever के साथ vomiting भी हो रही है, तो यह उसका associated symptom हो गया जिसे कभी कभी न, abdominal pain में passion को fever भी होता है, उसके साथ vomiting भी हो रही होती है fever के साथ body ache भी है, यह associated factor हो गया, fever के साथ headache भी है, यह भी एक associated symptom हो गया तो diarrhea है यह constipation है, इस तरह से हम उसको evolute करेंगे फिर एक होता है fever with rigors and the chills जब उसको shivering हो रही हो fever के साथ, तो उसमें हम कहते हैं कि fever with rigors and the chills इसमें यह भी हम पुछते हैं, वही same सवाल कि fever किस चीज से बढ़ रहा होता है, it is aggravated by the cold और किस चीज से यह कम होता है, जैसे किसी patient ने पैना डोल दी, तो वो कह रहा है कि जब मैं पैना डोल लेता हूं तब वो कम हो जाता है मगर वैसे वो पूरा दिन रहता है, तो हम उसमें relieving factor, aggravating factor and associating factor must define करेंगे क्योंकि best history के लिए यह parameters बहुत जरूरी होते हैं और यह पूछते हैं कि fever की जो periodicity है, जैसे मतलब यहां कहें कि occurrence कब हो रही है, जादा night को हो रहा है या morning को हो रहा है, तो यह भी उसमें हम add करते हैं कि fever जादा night को आपको हो रहा है, या morning में हो रहा है वैसे तो बहुत सारी details हैं, मगर उन मेंसे जो बहुत dominant factors हैं उसको मैंने define कि है अनर शेल में